हलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब स्वागत है आप का मेरी यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाएंगे क्लाउड बैग यह बहुत ही आसान है और दिखने में भी बहुत सुन्दर दिखती है यह बैग इसके लिए मैंने फोर प्ला यान लिया है ब्ल्यू कलर का फोर एमेम का क्रोशे हुक लिया है नीडल एक्स्टा यान को हाइड करने के लिए एंड सीजर यान को कट करने के लिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम स्लीप नॉट बना लेंगे चैन बनाएंगे वान चैन टू चैन थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट 9, 10, 11, 12, 13, 14 75, 76, 7, 78 और 79 यह हमने 79 चैन बना ली है टोटल 79 चैन बनानी है फिर हम फर्स्ट रो के लिए यह फर्स्ट जो चैन है उसको स्कीप करेंगे और सेकेंड चैन में हम सिंगल क्रोश्या बनाएंगे सिंगल क्रोश्या इस तरह से है चैन के अंदर हूप को डालना है लूप निकालेंगे और डोनों लूप में से एक लूप निकालेंगे इसको सिंगल क्रोश्या बोलते हैं सिंगल क्रोश्या ये पूरे रो में हमें सिंगल क्रोश्या बनाना है इस तरह से तरह से पूरी रो में हम सिंगल ग्रोश्य बना लेंगे यहां तक हम पूरा एंड तक हम सिंगल ग्रोश्य बना लेते हैं फिर आपको बताती हूँ क्या आगे क्या करना है यह देखिए दोस्तों मैंने यहां तक एंड तक पूरा बना लिया है लास्ट में यहां पर भी बना लेंगे और यह हमारा टॉटल 78 सिंगल क्रोश्या बनकर रेडी हो जाएगा यह टोटल 78 बनेगा क्योंकि यहाँ पे हमने एक चेन को स्किप किया था अब सेकेंड रो के लिए हम 3 चेन बनाएंगे 1 चेन, 2 चेन, 3 चेन और यह पूरा वर्ब को टन करेंगे अब हम यहाँ पर डबल क्रोश्या बनाएंगे इसके लिए एक लूप ऐसे लेंगे इसके अंदर डालेंगे सेम चेन के अंदर इस तरह से और दोनों में से एक लूप लेंगे फिर से हम डालेंगे एक डबल क्रोश्या बनाएंगे दोनों में से एक लूप लेंगे यह 3 बन गए हमारे पास और एक next एक double crochet डालेंगे दोनों में से एक लूप निकालेंगे और यह हमारे पास हो गए 1, 2, 3, 4 हो गए यह सब भी लूप में से एक लूप निकाल लेंगे और chain 1 बनाएंगे फिर next के one and two chain के अंदर हम double crochet बनाएंगे simple वाला one double crochet and next में भी one double crochet अब हम यह जो next chain है इसमें इसी तरह से पहले जो हमने किया double crochet का एक लूप निकालेंगे इसमें हम four time double crochet बनाएंगे one time यह हो गया two time और यह हो गया three time और यह हो गया four time और हमें इसको close नहीं करना है इसी तरह से five लूप को एक साथ एक लूप में ले लेंगे और one chain बनाएंगे और next में हम next door chain में हम double crochet बनाएंगे one double crochet and two double crochet फिर से next chain के अंदर हम इस तरह से एक double crochet फिर same chain के अंदर second double crochet पर हम पूरा close नहीं करेंगे लूप को ऐसे ही रखेंगे three double crochet हो गए हमारे पास और ये four double crochet और total हमारे पास one, two, three, four and five लूप है five लूप में से एक लूप को निकाल लेंगे chain one बनाएंगे फिर next में हम double crochet बनाएंगे one double crochet and two double crochet फिर से हम इसी तरह से four time double crochet डालेंगे one time, two time, three time and four time ये हो गया हमारे पास five लूप, five लूप में से एक लूप निकालेंगे chain one बनाएंगे और next two chain में double crochet one and two और ये इस तरह से हमारे पास ऐसे stitch बनते जाएंगे ऐसे one, two, three ये को हम popcorn stitch बोलते हैं ये पूरा end तक इसी तरह से हमें करना है फिर से हम बनाएंगे popcorn stitch यहां पर one double crochet, same के अंदर two double crochet और पूरा लूप को close नहीं करना है one, two and three and four double crochet ये five लूप में से एक साथ ले लेंगे और chain one बनाएंगे और ये सभी पार्च लूप में से एक लूप निकाल लेंगे chain one बनाएंगे और ये सभी पार्च लूप में से लूप निकाल लेंगे next two chain में double crochet बनाएंगे one and two double crochet फिर ये next last हम इसमें bubbles बनाएंगे तो one and two and three and four ये पांच हमारे पास लूप हो गए पांच में से एक लूप निकालेंगे chain one बनाएंगे and ये last की two chain में हम double crochet से पूरा ये row हमारा finish करेंगे इस तरह से फिर third row बनाएंगे उसके लिए one chain बनाएंगे और पूरा work को turn करेंगे अब हम यहाँ पे first chain में single crochet बनाएंगे second में भी single crochet बनाएंगे और ये जो हमारे पास bubble है bubble की ये जो chain है इसके आगे ये छोटी वाली chain है इसको हम skip करेंगे और ये bubble वाली chain के अंदर ही single crochet बनाएंगे तो यहाँ पे one single crochet फिर next chain में भी one single crochet डालेंगे सिंगल क्रोष्यया। और यह छोटी वाली चैने को स्किप करना है। ही बड़ी चैने में करेंगे सिंगल क्रोष्ययuben। next be one single crochet and two single crochet ये छोटी chain को skip करके ये बड़ी chain में single crochet बनाएंगे इस तरह से हमें पूरी row complete करनी है और सभी में ये छोटी जो chain है उसको skip करना है छोटी वागी chain को skip करके बड़ी chain में single crochet बनाएंगे और ये पूरा रो कम्प्लीट करेंगे एंड में हमारे पास टोटल 78 सिंगल क्रोश्या बनेंगे क्योंकि ये बीच में जो छोटी चेन ली थी वो हमने एक्स्ट्रा चेन ली थी ये कम्प्लीट कर लेती हूँ फिर आगे बताऊंगी क्या करना है फिर ये देखिए मैंने ये थ्रीी रो भी बना ली है अब हम यहाँ पे वन चेन टू चेन एंड थी चेन बनाएंगे और वर्ब को टन करेंगे अब हम जो हमने सेकेंड रो में बनाया उसी तरह से सेम इसी चेन में ये जो 2 सेकेंड रो है and third row second, third, second, third यह पूरी row को हमें repeat करना है तो अब यहाँ पे हम bubble बनाएंगे उसके लिए पहले double crochet three time बनाएंगे क्योंकि यह chain है इसको भी हम double crochet count करेंगे इसलिए one, two and three time and यह four time हमारे पास हो गए यह first chain में हमारे पास चार loop ही रहेंगे फिर chain one बनाएंगे next में next two chain में two double crochet बनाएंगे one double crochet and two double crochet फिर से यह third chain के अंदर हम bubble create करेंगे one and two and three and four double crochet बनाएंगे और इसके अंदर हमारे पास पाच लूप रहेंगे इसमें से एक निकालेंगे एक chain बनाएंगे next two chain में two double crochet बनाएंगे one and next chain में one double crochet फिर से यहां पे bubble बनाएंगे इसमें से one and two and three and four यह पूरा five में से एक में लूप निकालेंगे फिर chain one बनाएंगे and next में two time double crochet बनाएंगे one and two इस तरह से पूरा हम यह row complete करेंगे फिर single crochet का फिर से राउन बनेगा फिर से यह बबल्स का राउन बनेगा इस तरह से second and third row हमें 11 times repeat करना है यह पूरा मैं complete कर देती हूँ फिर आपको बताती हूँ क्या करना है यह देखे मैंने यह 11 row total बना ली है बबल्स की और यह कितने अच्छी तरह से यह बबल्स दिख रहा है आपको इस तरह से मैं करूँगी तो दिखेगा अगर अब सीधा करेंगे तो अच्छे से नहीं पता चलेगा देखिए पूरे रो में हमें बबल्स दिख रहे हैं ये पॉपकर्ण स्टीच बोलते है इसको मैंने ये टोटल ये यहां से अगर हम काउंट करेंगे तो टोटल 12 बबल्स की रो बनी है और हमने बीच बीच में single crochet की row बनाई है और यह first बनाई थी तो total हमारी row बनेगी 25 rows अब हम यहाँ पे handle का पाट बनाना start करेंगे यह मैंने यहाँ से finish किया था यह पूरा row तो अब यहाँ से हम handle बनाना start करेंगे इसके लिए one chain, two chain, three chain लेंगे और turn करेंगे और यह हमारा उल्टा पार्ट है और यह अपने सिधा पार्ट ये सिधा पार्ट है हमारा अब हम यहां पे bubbles बनाना start करेंगे bubbles के लिए one chain one, two and three time और ये four loop होंगे हमारे पास first में one ले लेंगे one chain बनाएंगे फिर next two chain में में double crochet बनाएंगे और ये जो chain है वो भी हमारा double crochet ही है इसलिए one two three और four double crochet हमने बनाए इसके अंदर और ये two double crochet ये two double crochet बना लिया हमने अब हम यहाँ पे bubble बनाएंगे one and two and three and four और ये हमारे पास ये total five loop बन गए इसके अंदर से भी एक loop निकालेंगे one chain बनाएंगे फिर हम यहाँ पर double crochet बनाएंगे one and two double crochet अब हम यहाँ पे भी loop the bubble बनाएंगे one and two and three and four और ये five loop में से ले लेंगे chain one बनाएंगे और यहाँ पे last में one double crochet ही बनाएंगे तो हमारी ये eight chain complete होगी one, two, three, four, five, six, seven and eight chain हमें eight chain में ही work करना है अब हम chain one बनाएंगे और इसको turn करेंगे अब हमने ये turn किया है यहाँ पे हम single crochet की line बनाएंगे one single crochet and इसको skip करेंगे क्योंकि ये bubble के आगे वाली chain है सेम जैसे हमने किया था और उसके next chain में हम single crochet बनाएंगे इस तरह से पूरा ये row complete करेंगे ये skip करेंगे और इसके अंदर single crochet बनाएंगे फिर से one chain, two chain, three chain लेके इसको turn करके हम bubble वाली row बनाएंगे इस तरह से total हमें 23 times bubble बनाने है और 23 times single crochet की row बनाने है total हमारी 46 row बनेगी तो इतना पूरा मैं बना लेती हूं सिर्फ ये eight chain में वर्क करके और ये हमारा पूरा handle का part ready होगा ये पूरा बना लेती हूं 46 row total फिर आगे बताती हूं क्या करना है ये देखिए दोस्तो मैंने ये bubbles की 23 rows and 23 single crochet की total 46 row बना ली है अब हम यहाँ पे ये एक chain ऐसे लेकर ये पूरा thread को cut करके निकल लेंगे फिर ये extra thread रखेंगे उसको हम यहाँ पे last में join करेंगे अब हम ये इसके जो back के नीचे का जो base का part है वो ready करेंगे अब हम base के part के लिए एक sleep knot बनाएंगे फिर chain बनाएंगे बनाएंगे 27, 28, 29, 30, 31 टोटल हम 31 chain बनाएंगे फिर one chain को skip करके second chain में हम single crochet बनाएंगे पूरी row हमें single crochet की बनानी है अब हम ये last key two chain में भी single crochet बना लेंगे अब next row के लिए chain one लेंगे और work को turn करेंगे और पूरी row में single crochet बनाएंगे और इस तरह से हमें total nine single crochet की row बनानी है वह मैं पूरी बना लेती हूं nine single crochet की row फिर आके बताती हूं क्या करना है ये देखिए दोस्तों मैंने ये nine row बना ली है अब हम इसकी tail 60-70 cm जितनी लंबी tail रखेंगे और cut करेंगे ये मेरा base का part ready हो गया है अब हम यहां पे ये जो tail रखी है इसमें needle के use से यहां से जो नीचे की side हमारी chain है one two three four five six seven eight nine ये nine chain को हम ये इसके अंदर ये nine row है हमारे पास इस तरह से पूरा यू करेंगे फिर यहां पे भी 30 chain को count करके 30 chain को join करेंगे फिर से यहां से nine and फिर से इस तरह से 30 chain and ये side का part इस तरह से पूरा हमें connect करना है और ने टू थर्ड रो को हम थर्ड चेन के साथ ही connect करेंगे एंद फोर्थ रो को हम फोर्थ चेन के साथ इस तरह से पूरा कि जुईन होगा ये फोर्थ रो और ये फिफ्थ रो के साथ हम इस तप ही फिफ्थ चेन है कि 15 को कनेक्ट करेंगे फिफ्थ रह पिर ये 6 रो को कनेक्ट करेंगे अब यह 7th row है तो हम इसके अंदर 7th row को डालेंगे और यह 8th row जो है इसके अंदर 8th chain को डालेंगे और यह 9th row जो है हमारे पास इसके अंदर यह 9th row को 9th chain को के साथ इसको connect करेंगे यह हमारा connect हो गया अब हम इसके जो side के जो part है यह total 30 chain है तो यह 30 chain यहां से count करके 30 chain के साथ इसको stitch करेंगे और यहां से फिर से 9 chain and फिर से पूरा यहां पे 30 chain इस तरह से पूरा round complete करेंगे यह मैं complete कर लेती हूँ यह देखे मैंने पूरा यह base का part connect कर लिया है अब हम यह जो side का जो part है इसको भी पूरी row से यह जो पूरी bubbles की row है फिर single crochet यह पूरा अच्छे से इसको दोनों part को इस तरह से row के साथ मिला के यह जो हमने यहां तक बनाया है यहां का handle का starting point है यहां तक यह पूरा इसी तरह से join कर देंगे इसमें हमें यह दियान रखना है कि यह कोई भी sst जागे पीछे ना हो और पूरी row अच्छे से connect होने के यह पूरी row अच्छे से connect हो और फिर यह जो हमारी यह long tail है उसी से हम इसको join करेंगे और अच्छे से यह रोको सभी को साथ में join करके पकड़के इस तरह से आपको join करना है और connect करना है यह पूरा यह connect कर लेती हूँ मैं फिर बताती हूँ आगे क्या करना है यह देखिए दोस्तों मैंने यह पूरा यह side का भी join कर लिया है और यह हमारा base part भी join हो गया है अब हम यहाँ पे एक knot बना के यह extra thread को इस तरह से अंदर hide करने के लिए डालेंगे यह हो गया हमारा और इसको cut कर लेंगे हो गया अब हम यह handle के part की जो tail है यह को हमने long रखी थी इसको भी स्यू कर लेंगे इसको भी यह सामने की side यह ultra part इस तरह से करके यहाँ पे join करेंगे और इसको हम turn करके पूरा सीधा कर लेंगे पहले यह देखिए यह पूरा हमारा bag ready है सिर्फ handle को stitch करना है तो यहाँ पे हम इसका जो center का जो part है इस तरह से इसके center के part में रखेंगे और join करेंगे और add stitch का use करेंगे इस तरह से और जो यहाँ पे जो bubble है उसके सामने भी bubble हो और पूरी row इसी तरह से bubble की हमें बनानी है तो यहाँ पे यहाँ से पूरा 8 stitch काउंट करेंगे और अगर आप चाहो तो यहाँ से यह bubbles को count करके 8 chain को count कर लीजिए और stitch marker का use कर लीजिए और join कर लीजिए दोनों part को इस तरह से यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यहाँ तक हमें connect करना है इसको यहाँ से तो यह दोनों part को इस तरह से रखेंगे और join करेंगे यह लास्ट की जो chain है इसको भी हमने connect कर लिया है और इस पर हम not लगा देंगे यह नॉट हमने लगा लिया है फिर यह जो thread है इसको भी हम इसी तरह से अंदर की side यह टेल को हम हाईर कर लेंगे इस तरह से और cut कर लेंगे यह देखिए यह पूरा इस तरह से मैं आपको दिखाऊंगी तो पूरा आपको bubble दिखेगा और यह पूरा handle में हमें यह पे पूरा handle में भी हमें यह bubbles दिखेगा अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा है तो like, share and subscribe कर दीजेगा मिलते हैं और एक नए interesting वीडियो में तब तक के लिए bye bye friends thank you for watching